इतना ही कहा जा सकता है कि राहुल और प्रियंका की फरजी वारा कॉंग्रेस पार्टी है इनको कोई श्रमिकों से कोई समवेदना नहीं, कोई सेवा भाव नहीं उनके अंदर खाली एक है कि फोटो आप कैसे बने, कैसे सुद रूप में श्रमिकों की हालत को, माइग्रेंट्स की हालत को वो किस प्रकार से पुलिट साइज कर सकते हैं ये देखने को मिल रहा है और ये सदियों से उनका रविया है परिवार आया है, सदियों से कॉंग्रेस का पार्टी का रविया है, आपने देखा होगा चाहे वो नैशनल हेरल्ड का जो शेर्स का घुटाला था, उसमें स्कैम चाहे उनका जो जमीनों पे दमाद गेट होता है, उसमें घुटाला फरजी वाड़ा चाहे कोईले की दलाली होतो फरजी वाड़ा, चाहे कॉमन गेम्स वेल्फ का आयोजन होतो फरजी वाड़ा तो इसलिए ये प्रियंका और राहुल की फरजी वाड़ा कॉंग्रेस पार्टी बन गई है और इनों ने इस समवेदन शील मुद्दे जो की कोविड नाइनटीन में जो श्रमिकों को मदद देनी चाहिए थी मदद ना देते वे उन लोगों ने ये साबित कर दिया कि उनको समवेदना नहीं है उनको राजनितिक अपना नफा नुकसान देखना है मैं आपके सामने कुछ रखता हूँ जो प्रिन्वली जो पहली हम लोगों ने एक रिपोर्ट देखी है और हजार है तो सब की निकालेंगे तो आपको उसके बारे में भी बताएंगे मगर ये देखिए आप स्क्रीन शॉट कर सकते हैं ये देखिए इसमें साफ साफ लिखा है कि ये जो है ये थ्रीविलर है इन्होंने फिर भेजा एक और देखिए ये देखिए इसके अंदर भी देखेंगे राजिस्तान का नंबर है ये भी है जी उसी का है ये थ्रीविलर फिर इसी तरह से देखिए थ्रीविलर के बहुत आ रहे हैं जानकारी आपको दे रहा हूँ हाँ वही आटो हो गया जब और फिर गुड्स कैरियर बस के नाम पर ये गुड्स कैरियर है मतब समान को धोने के लिए काम आएगा इस प्रकार के अन्ने चीजें सामने आई हैं यह दुर्भागेपूर्ण है इसकी हम घोर निंदा करते हैं और कॉंग्रेस पार्टी और यहां से नहीं सीधा सोनिया गांदी जो इन दोनों की माँ हैं और कॉंग्रेस की अद्यक्ष्टा हैं उनको जवाब देना चाहिए कि यह फरजी वाड़ा पार्टी क्या कर रही है और यह फरजी वाड़ा का जो खेल है वो आपके बेटा और बेटी क्यों खेल रहे हैं किया इसमें आपका भी हाथ है, इसका अब जवाब हम लोग को मिलना चाहिए! मैंने कहा भीümüz प्रिलिम्री करें, इसलें मैंने मैंने शब्द प्रिलिम्री करा है, आपके सामने तुरंट आये हैं, और अभी डीटेल्स निकल रही है, जैसे जैसे details आएंगी वो आपको हम लोग सब एक साथ दे देंगे ऐसा कुछ नहीं हुआ कल रात में लिस्ट आई है आज सुबह से हमने वेरी इसलिए हम लोग ने लिस्ट मांगी देखे उस पे भी वो नोटंकी कर रहे थे उस पे भी राजनीती कर रहे थे क्या ये एक भी किसी क्या सरकार का अधिकार नहीं है राज सरकार का कि आप से fitness certificate मांगा जाए आप से पूछा जाए driver का नाम उसका license मांगा जाए ये सब क्या आवशक नहीं हमारे भी जो बसें चल रहे हम उनके उपर भी ये लागू करते है COVID-19 का test हुआ नहीं हुआ उसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए क्या ये आवशक नहीं है कि आप से आप मदद करना चाहते हैं तो क्या ये आवशक नहीं है कि कहा बस को हम बोले कि वहाँ पर पहुचे या आप ही अपने मर्जी से सब करोगे तो हर जगे पे इन्होंने राजनिती करी और राजनिती करने के बाद इनका फर्जी वाड़ा सामने आ गया जो हम सरकार को अपने ना करना है वो विशे सरकार को पर छोड़ें जो कॉंग्रेस का है वो फर्जी वाड़ा नाम क्यों दे रहे हैं उस पर आप प्रशन पूछिए ना अब इस राड़ा है उसका तो पहले जवाब ले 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 फिर हम बताएंगे उसके बारे हम क्या करेंगे मगर यह आपके सामने आप चाहते हैं कि हम बस की जगे आटो को इस्तमाल कर ले आप चाहते हैं गुड्स कैरियर को हम लोग इस्तमाल कर ले क्या हम लो बस की जगे टाटा मैजिक को इस्तमाल कर ले तो मेरे कहल से ये संभव नहीं होगा मैं फिर कह रहा हूँ कि हमने गर्वर्मेंट आफ इंडिया का पोर्टल है उससे ये डीटेल्स निकल रही हैं उसके आधार पर आपके पास बीच में जानकारी दे रहे हैं कहीं और से नहीं दे रहे हैं जब आपको हम लोगों ने कहा है कोई एक साथ उन लोग ने कार्गो प्लेन में तो लेकर लाई नहीं है एक एक करके लाएंगे हजार बसे तो आती नहीं है तो उसका समय लगेगा में उसके पहले फिजिकल फिटनेस ड्राइवर की ये सब डीटेल तो चेक होती है कि नहीं होती है तो वो काम कर रहे हैं हम लोगा है अब वो देखे जो सरकार को और करना होगा उसके बारे में बताएंगे जितनी आपको जानकारी देनी थी हमने दे दी बहुत बहुत धन्यवाद ऐसा है उनको स्वागत है कोई चीज उनको स्वागत पहले आप इसको कहते हैं चोरी और सीना जोरी इसमें तो कॉंग्रेस माहर है वो कुछ भी करना चाहें मगर कॉंग्रेस माहर है चोरी भी करें और सीना जोरी भी करें जो लिस्ट सामने आई है बसों की लिस्ट उसमें सीधे तोर पर कार, पाई, फ्री वेलर्स इसके साथ एंबुलेंस को लेकर यहाँ पर नंबर्स जो हैं वो सामने आए हैं तो कॉंग्रेस पर जिवाड़ा पार्टी है इसको लेकर यह बात यहाँ पर सिधातना सिंग के जरे की गई है और कॉंग्रेस पर जोरदार हमला यहाँ पर उनका किया गया है तो सोनिया गांधी को लेकर यहाँ पर उन्होंने कहा है कि क्या वो भी इस गड़बर जाले में शामिल थी जो राहुल गांधी और प्रियांगा गांधी वाड़ा ने किया है और अब इसको लेकर जवाब दे उन्हें आखरकार देनी पड़ेगी तो जो पूर में भी यहां पर मामले सामने आये हैं उनको ले भी उन्होंने का टाक्ष मारा है तंच यहां पर उन्होंने कसा है तो बसों को लेकर जो लिस्ट कॉंग्रस की तरफ से दी गई है सरकार को उस लिस्ट में जो फिटनिस सर्टि झाल